burj dilo यानी कि aquarius, आज आपको अपने नए प्रोजेक्ट के हवाले से काम करते हुए काफ़ी अच्छा महसूस होगा और आपका वक्त भी अच्छा गुजरेगा। आपको लगेगा कि ये एक तफरीही प्रोजेक्ट है जिसमें आप अपने दोस्त, कारकुन और अहबाब के साथ मिलकर एक अच्छा वक्त गुजार रहे हैं और एक अच्छे मंसूबे से फ़ायदा भी उठा रहे हैं। आज घर के किसी शख्स की तवील बीमारी से निजात मिल जाएगी और उसकी सेहतयाबी की वजह से पूरी फैमिली में एक ख़ास खुशी की लहर दौड़ेगी। आज आपको अपनी अज़दवाजी ज़िंदगी एक मुश्किल मरहले में नज़र आ रही है। कोशिश करें कि घर वालों और बुज़ुर्गों के साथ मिलकर अपने मसाइल का मुस्बत हल निकाल सकें। आपका लकी नंबर है आठ, लकी पत्थर याकूत, लकी रंग नीला और आपका लकी दिन बुध है। burj hamal यानी कि aries, आज आपको किसी तख्लीकी काम में ख़ुद को मसरूफ़ रखना होगा ताकि आपको ज़हनी सुकून मिल सके, क्योंकि फ़ारिग रहने से बहुत से ख़यालात और फ़िज़ूल वसवसे ज़हन में जन्म लेते हैं। आज कोशिश करें कि फ़िज़ूल चीज़ों में ख़र्चा ना करें ताकि आपके अखराजात आपके कंट्रोल में रहें। मजमूई तौर पर आज एक फ़ायदा मंद कारोबारी डील होने का भी इम्कान है। आज आप अपनी शरीक हयात के साथ मिलकर कुछ घरेलू मामलात पर गौर करेंगे। रोज़मर्रा की ज़रूरियात ना पूरी होने की सबब आज आपकी अज़दवाजी ज़िंदगी में कुछ हद तक तनाव आ सकता है, लिहाजा घर और घर वालों के बारे में सोचना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। आपका लकी नंबर है छः और सात, लकी पत्थर हीरा, लकी रंग सुरख और आपका लकी दिन इतवार है। burj sartan यानी कि Cancer, आज आपको कुछ चीज़ों के बारे में ख़ास तवज्जो देनी होगी, क्योंकि ऐसे मामलात जो सुस्ती का शिकार हैं, ज़ेर इल्तवा मंसूबे, उन्हें आज हतमी शक्ल देनी होगी।
इन मसाइल को जल्द से जल्द हल करने में ही आपकी बेहतरी है और कोशिश करें कि अगर आप किसी नए मंसूबे का आगाज़ करना चाह रहे हैं तो उसके लिए अपनी मस्बत सोच रखें ताकि कोशिश करके अपने नए काम का आगाज़ कर सकें। आज शरीक हयात के साथ घरेलू बजट की वजह से बहस होने का भी इम्कान है, लेकिन रात तक तमाम मामला सुलझ जाएगा और आप एक दूसरे की परेशानियों को भी समझने की कोशिश कर लेंगे। आपका लकी नंबर है तीन और आठ, लकी पत्थर मोती और मूनस्टोन, लकी रंग सफ़ेद और आपका लकी दिन जुमा है। burj jadi यानी कि capricorn, आज आपके माली मसाइल में फ़वाइद की वजह से आपको ज़हनी सुकून महसूस होगा और आपको महसूस होगा कि आपका ज़हनी तनाव भी कम हो गया है। आज आपके बच्चे आपकी उम्मीदों पर पूरा उतरेंगे और आपको महसूस होगा कि उनके ज़रिए आपको अपने ख्वाबों की तामीर मिल जाएगी। आज अपनी कामयाबी और बच्चों की कामयाबी को एक साथ सामने रखें और उन्हें ये समझाने की कोशिश करें कि आप उनको इस मकाम पर देखना चाहते हैं। आज अपने मस्बत नज़रियात की वजह से आप अपने बच्चों की बेहतरीन तरबियत करने में कामयाब हो रहे हैं। आज अपने अखराजात अपनी शरीक हयात के साथ डिस्कस करें ताकि आपके रिश्ते में किसी किस्म की भी दरार ना आ सके। आपका लकी नंबर है तीन और सात, लकी पत्थर सुलेमानी पत्थर, लकी रंग गहरा सब्ज़ और आपका लकी दिन जुमा है। burj joza यानी कि Gemini, आज आपकी मोहब्बत के एहसासात आपकी कारोबारी ज़िंदगी पर और पेशा वराना ज़िंदगी पर असरअंदाज हो सकते हैं, लिहाजा कोशिश करें कि हर काम में तवाज़ुन रखें। आज दूसरों को अपने नज़रियात समझाने और उनकी मदद लेने में ही आपका फ़ायदा है। आप ऐसे लोगों से वादा करें जो हर काम में आपकी मुखलिसाना मदद कर सकते हैं। आज घरेलू कामों को ज़्यादा अपने सर पर सवार किए बगैर हल करने की कोशिश करें। आज गैर ज़रूरी सफ़र से इज्तनाब करें। आपका लकी नंबर है चार और तीन, लकी पत्थर ज़ुमुर्द, लकी रंग भूरा और आपका लकी दिन बुध है।
burj asad यानी कि लियो, आज कोशिश करें कि दूसरों के मशवरों पर तवज्जो ज़रूर दें, लेकिन सिर्फ वो ही करें जो आपका दिल चाहता है। अगर आप दूसरों की मदद पर भरोसा करेंगे तो आपको फ़ायदा होगा, लेकिन आपकी सोचने और समझने की सोचने समझने की सलाहियत कम हो जाएगी। आज ख़ुद को ऐसी सरगर्मियों में मसरूफ़ रखने की कोशिश करें जिससे आपकी जिस्मानी तवानाई बहाल होने में आपको मदद मिले। आज अपनी रफ़्तार को कुछ तेज़ करें ताकि आपके कामों में आने वाली पेचीदगियाँ दूर हो सकें। आज रोमानवी पेचीदगी आपकी खुशी को चार चांद लगा देगी। शादीशुदा ज़िंदगी में aaj ka din ख़ास होगा। आज आपको किसी गैर मामूली चीज़ का भी तजर्बा होने का इम्कान है। आपका लकी नंबर है पाँच और आठ, लकी पत्थर याकूत, लकी रंग नारंगी और आपका लकी दिन इतवार है। burj meezan यानी कि libra, आज आपको अपने तमाम माली लेन देन के वादों पर तवज्जो देनी होगी और कोशिश करना होगा कि जल्द से जल्द इन मामलात को निपटाने की कोशिश करें ताकि आपको कारोबारी मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। आज कुछ दफ्तरी लोग आपसे आपके काम के बारे में शिकायत और बुग़्ज़ ख़त्म कर देंगे। एक पोशीदा दुश्मन जो आपको गलत गलत साबित करना चाहता था, वो ख़ुद ही सबके सामने गलत साबित हो जाएगा। आज नए दोस्तों के साथ आज नए दोस्तों के साथ अच्छा वक्त गुजारने का भी मौका मिलेगा और पुराने रिश्तेदारों के साथ भी किसी ख़ास मंसूबे पर बहस व तकरार का इम्कान है। आपका लकी नंबर है चार और छः, लकी पत्थर संगयश्ब, लकी रंग नीला और आपका लकी दिन जुमा है। burj hoot यानी कि pisces, आज आपके मस्बत नुक्ता नज़र की वजह से आप में एतमाद काफ़ी हद तक ज़्यादा नज़र आ रहा है और उसकी वजह से आपके इर्द गिर्द के लोग भी आपसे बहुत हद तक मुतासिर हो रहे हैं। आज आपकी ज़िंदगी का एक अच्छा दिन है, लिहाजा अपनी ऐसी रूटीन या ऐसी आदत जिनकी वजह से दूसरे लोगों को बेज़ारी हो, उन कामों को करने से गुरेज़ करें।
अपने बुज़ुर्गों के साथ पुरअज़ाइम तरीके से पेश आएँ ताकि आपको उनका मुकम्मल तआवुन मिल सके। आज इज़ाफ़ी माली हसूल के लिए आप काफ़ी हद तक कामयाब हो सकते हैं। आज रूमानवी एतबार से आपकी ज़िंदगी का एक बेहतर मोड़ आपके सामने आएगा, जिसमें आप अपने महबूबा या शरीक हयात के साथ भरपूर तरीके से अपनी मोहब्बत का इजहार कर सकेंगे। आपका लकी नंबर है पाँच, लकी पत्थर मूनस्टोन, लकी रंग नीला और आपका लकी दिन जुमा है। burj qos यानी कि sagittarius. आज आपको अपने इर्द गिर्द के हालात से बाखबर रहना होगा। आपको चाहिए कि अपने दुरुस्त अमाल और ख़यालात को अपनी ज़रूरत के मुताबिक इस्तेमाल करें। आज आपको माली मामलात में फ़ज़ूल की शराकत दारी से भी गुरेज़ करना होगा। घर में मौजूदा हालात के सबब परेशानी का बायस बन सकता है, लिहाजा इन ख़दशात से निपटने के लिए ख़ुद को ज़हनी तौर पर तैयार रखें। आज घर में किसी की तबीयत नासाज़ होने की वजह से आपको कुछ ज़हनी उलझन हो सकती है। आप आजकल झुंझलाहट महसूस कर रहे हैं, लिहाजा ख़ुद को पुरसकून रखने की कोशिश करें। आपका लकी नंबर है तीन, लकी पत्थर पुखराज, लकी रंग सुरख और आपका लकी दिन जुमेरात है। burj aqrab यानी कि स्कॉर्पियो। आज आपको दफ्तरी मामलात को सुलझाने के लिए काफ़ी जल्दबाजी से काम लेना होगा और आप बहुत ही शौक़ और पुरजोश तरीके से अपने कामों को निपटाने की कोशिश करेंगे। हो सकता है कि आप एक नया शेड्यूल भी तरतीब दें और इससे आपको फ़ायदा भी हासिल होगा। ख़ुद को खुश और तवाना रखने के लिए आपको अपनी मोहब्बत का एहसास दिलवाना होगा। महबूब के साथ पुरमसरत और खुशी भरे लम्हात गुजारने के लिए एक अच्छी मुलाकात का प्रोग्राम बनाएं ताकि आप अपने अहम मसाइल को उनके साथ डिस्कस करके हल करने की भी कोशिश कर सकें। आज घर वालों की ख़ास तवज्जो आप पर होगी। आपका लकी नंबर है तीन, लकी पत्थर मोती और मूनस्टोन, लकी रंग ऑफ वाइट और लकी दिन जुमा है।
burj sor यानी कि taurus, आज हर तरह के ज़हनी तनाव और लड़ाई झगड़ों से बचने की कोशिश करें। इससे ज़हनी मरज़ के बढ़ने का इम्कान है। ख़ानदान के लोगों पर तवज्जो दें और उनको तरजीह भी दें, क्योंकि ये वो लोग हैं जो बुरे वक्त में आपके काम आ चुके हैं। आज रूहानी मोहब्बत के वजदान का एहसास होगा, इसलिए आपको भी इस बात का एहसास करना चाहिए कि आपके रूहानी साथी जो है वो आपके साथ किस हद तक सिंसियर हैं और आपके सबसे अच्छी साथी आपकी शरीक हयात हैं। आज बच्चों की तालीमी सरगर्मियों पर भी तवज्जो दें। आपका लकी नंबर है एक और नौ, लकी पत्थर नीलम, लकी रंग नीला और आपका लकी दिन जुमा है। burj sumbla यानी कि Virgo, आज आपको ये एहसास पैदा करना होगा कि आप ख़ुद को ज़िंदगी में ऊंचाई के मकाम पर देखना चाहते हैं और आपका रुझान भी इस तरफ दिखाई दे रहा है। लिहाजा अपने दिमाग को ठंडा रखें और अपने ख़यालात को बदलें ताकि आप तरक्की और कामयाबी हासिल कर सकें। अगर नताइज पुर उम्मीद हों तो उस उम्मीद के मुताबिक ही ख़ुद में तवानाई पैदा करने की कोशिश करें। आज किसी छोटी सी बात की वजह से शरीक हयात से बहस हो सकती है, क्योंकि उन्हें आपके बारे में गलत फहमी कहीं बाहर से मालूम होगी। आज ख़ुद को पुरसकून और पुरकशिश बनाने का भी मौका मिलेगा, लिहाजा अपने दोस्तों की मदद से अपनी मोहब्बत को उजागर करें। आपका लकी नंबर है चार और आठ, लकी पत्थर अकीक यमानी, लकी रंग भूरा और आपका लकी दिन बुध है।